ये हरेंद्र राय जी, जो मृतक राजेंद्र राय के भाई हैं, सर्वोच्च न्यायालय में गुहार लगाए। काफ़ी लंबा चला, बहुत सारी तारीखें पड़ी, लंबा लंबा बहस हुआ और बहस के पश्चात न्यायमूर्तियों ने इस केस में न्याय दिया।
सुप्रीम कोर्ट ने Prabhunath Singh को आजीवन कारावास दिया है। जिस तरीके से जो मामला चल रहा था उनके ऊपर और उस मामले में उन्हें सजा मिली है। पूरी जानकारी, विस्तृत जानकारी हम आपको देंगे कि आखिरकार Prabhunath Singh का मामला क्या था, किस लिए उनको आजीवन कारावास हुआ। कुछ लोग जानते हैं, कुछ लोग नहीं भी जानते हैं। कई ऐसे सवाल हैं। हम उस सवाल पर हमारे साथ बातचीत के लिए वह व्यक्ति हैं जिन्होंने इस केस में मजबूती से लड़ा है, उनसे बात करते हैं। हमारे साथ तारकेश्वर सिंह हैं, उनसे बात करते हैं। क्या वजह रही है कि आखिरकार उनको आजीवन कारावास हुआ?
देखिए, Prabhunath Singh का अपराध से पुराना इतिहास, ना पुराना नाता रिश्ता रहा है। जब से ये राजनीति में आए, अपराध के बदौलत आए। सबसे पहले इन्होंने हत्या की रामदेव सिंह विधायक की। वे बेचारे बड़े ही अच्छे विचार वाले विधायक थे। मतलब मेरे कहने का अर्थ ये है कि देश की ऐसी कोई धारा नहीं है जो आईपीसी और सीआरपीसी का ऐसा कोई धारा नहीं है जिसको प्रभा Prabhunath Singh ने सुशोभित नहीं किया हो। चाहे वह थ्री सेवेंटी नाइन हो, चाहे सेवन सेवन ई सी हो, या तीन सौ दो हो, पाँच सौ छः हो, पाँच सौ चार हो। हम तो लॉ के ज्ञाता नहीं है, लेकिन देखते हैं कि एक लंबी फहरिस्त अपराध का इनका लगभग बयालीस तैंतालीस मुकदमे इनके खिलाफ रहा है। सबों में ये गवाह को थ्रेट करके और अपना एक्यूटल करवाए। इसी तरह का मामला सबके सामने आया। मेरे भाई की भी हत्या इन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे में करवा दिया, तीन जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को। हम लोग लंबी लड़ाई लड़े, लंबी लड़ाई लड़े, उसका फलाफल न्यायालय से मिला हम लोगों को। निचली अदालत से भी हम लोगों को न्याय मिला, ऊपरी अदालत से भी हम लोगों को न्याय मिला, सर्वोच्च अदालत से भी हम लोगों को न्याय मिला। उसी कड़ी में ये जो अठारह अगस्त को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, उसी लड़ाई का एक फलाफल है, एक नतीजा है। उन्नीस सौ पंचानवे में तीन पच्चीस मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को चुनाव हुआ था, असेंबली इलेक्शन। उसमें मेरा भाई चुनाव लड़ रहा था। मेरे भाई का नाम अशोक सिंह था।
ये उस समय जब चुनाव मांगते थे, Prabhunath Singh वोट मांगते थे तो हमेशा कहते थे कि इस क्षेत्र का विधायक मैं हूँ, आज भी मैं हूँ, कल भी मैं रहूँगा। अगर कोई जीतता भी है तो वह नब्बे दिने मारा जाएगा और पुनः चुनाव होगा और मैं चुनाव जीतूंगा। इस तरह का इनका थ्रेट परसेप्शन हमेशा मिलता रहा है। तो ठीक नब्बे दिने हमारे भाई की ये हत्या करा दिए। पूर्व में जैसा कि हमने कहा कि उसमें हम लोग लंबी लड़ाई लड़े, सफलता मिली। तो ये उन्नीस सौ पंचानवे में जो 25 मार्च को असेंबली इलेक्शन हुआ था, जिसमें मेरा भाई जीता था, उसी दिन का ये 18 अगस्त वाली घटना है। 18 अगस्त को जो सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला दिया तो उसमें दो आदमी मारे गए थे। उन्होंने ये Prabhunath Singh उनको इंज्योर्ड किया था, दारोगा राय, राजेंद्र राय और एक श्रीमती देवी दलित महिला थी। दारोगा राय स्पॉट डेथ कर गए। राजेंद्र राय दो तीन महीने के बाद पीएमसीएच में उनकी मौत हुई। लेकिन इस ये जो इसका दारो ये बासठ पंचानवे कांड संख्या था, इसका जो ट्रायल चला वो कंप्लीट एक फिल्म का हिस्ट्री होता है। जूली एक पिक्चर था, जूली या जॉली ऐसा कुछ था, हम देखे नहीं है लेकिन लोग कहते हैं, ठीक उसी तरह पूरा का पूरा मॉक ट्रायल हुआ। मॉक ट्रायल की वजह से लोअर कोर्ट में से इनको सज़ा नहीं हुई और लोअर कोर्ट की सज़ा को अगर ये हाई कोर्ट ने भी मान लिया, किंतु सर्वोच्च न्यायालय में तमाम तथ्यों को हरेंद्र राय जी ने रखा। मृतक के भाई राजेंद्र राय के भाई जो हरेंद्र राय थे, तमाम तथ्यों को उन्होंने रखा कि मेरे साथ, मेरे माँ के साथ, मेरे जो।